नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ आप सभी का शिक्षाप्रवाह में। बेटा आज की वीडियो में लेकर आई हूँ क्लास ट्वेल्थ के POLITICAL SCIENCE subject के स्टूडेंट्स के लिए। और बेटा इस वीडियो में हम देखने वाले हैं आप लोगों का सेकेंड टर्म का Practice paper, जो कि अपलोड किया गया है डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन यानी कि शिक्षा निदेशालय के द्वारा। तो बेटा जैसा कि आपका सेकेंड टर्म का बोर्ड एग्ज़ाम आने वाला है 40 मार्क्स का, जिसके लिए आपको टाइम मिलेगा 2 घंटों का, तो उसी पैटर्न पर बेस ये आपका क्वेश्चन पेपर है जिसका सॉल्यूशन भी यहाँ आपको मिलेगा। तो आपका जो क्वेश्चन पेपर है उसकी जर्नल इंस्ट्रक्शंस की अगर हम बात करें तो बेटा सबसे पहले तो आपका पेपर 3 पार्ट्स में बटा हुआ है, ए, बी और सी। पार्ट ए में आपके 8 प्रश्न हैं जो 2 नंबर के हैं और इनको आपको 50 वर्ड्स में लिखना है। आपका जो पार्ट बी है उसके अंदर आपके 3 प्रश्न हैं और ये आपके 4 मार्क्स के प्रश्न हैं और इनका आंसर आपको 100 वर्ड्स में देना है। इसी तरह से जो आपका भाग सी है वो आपका 6 अंक का प्रश्न होगा यहाँ पर, और इसमें आपके सिर्फ 2 प्रश्न दिए गए हैं और जो वर्ड लिमिट है वो 170 वर्ड्स रखी गई है। तो बेटा ये आपके कुछ क्वेश्चंस हैं, इन क्वेश्चंस को ना पढ़ते हुए सीधा हम सॉल्यूशंस पे जाएंगे क्योंकि वहाँ पर इन क्वेश्चंस को देखने का हमें दोबारा मौका मिलेगा। तो ये आ गया बेटा आप लोगों का सॉल्यूशन, और इस सॉल्यूशन में आपका जो हमारा सेक्शन ए है यानी कि भाग 1 है उसको हम शुरू करते हैं। तो वो प्रश्न है आपका कि भारत को किन आधारों पर, भारत को किन आधारों पर 21वीं शताब्दी की एक उदीयमान शक्ति माना जा सकता है, है ना। 21वीं शताब्दी की उदीयमान शक्ति किस आधार पे हम भारत को कह सकते हैं। तो सबसे पहला पॉइंट यहाँ पर आपको दिया हुआ है कि विश्व में मानवीय संसाधन के लिहाज से भारत एक समृद्ध देश है, क्योंकि हमारी जो यहाँ पर पॉपुलेशन है वो सेकंड नंबर पर आती है, तो इस वजह से यहाँ पे मानवीय संसाधन जो है भरपूर मात्रा में है। सेकंड है, भारत विश्व का एक विशाल प्रतिस्पर्धी केंद्र है। थर्ड है बेटा, भारत का लक्ष्य भविष्य में 5 ट्रिलियन अमेरिकी डॉलर की अर्थव्यवस्था को प्राप्त करना है। चौथा, सामरिक दृष्टिकोण से भारत की सैन्य शक्ति परमाणु तकनीक के साथ इसे आत्मनिर्भर बनाती है। इसके अलावा आपको जो इस क्वेश्चन में ऑप्शन दिया गया है तो उसमें आपसे आसियान के कोई 2 उद्देश्य लिखने के लिए बोला है। तो यहाँ पर कुछ उद्देश्य दिए गए हैं, इसमें से कोई से भी 2 उद्देश्य जो आपको सही लगे आप या जल्दी से आपको याद हो जाए लिख सकते हैं। तो पहला उद्देश्य है क्षेत्रीय शांति और स्थायित्व को सुनिश्चित करना। सेकंड है क्षेत्र के आर्थिक, सामाजिक, सांस्कृतिक सहयोग को बढ़ावा देना। और थर्ड है कृषि, उद्योग, व्यापार, आवागमन और संचार के विस्तार के लिए सक्रिय रूप से साझेदारी करना।
चौथे पॉइंट में समान उद्देश्यों वाले अंतर्राष्ट्रीय और क्षेत्रीय संगठनों के साथ बेहतर संबंध बनाना। तो इनमें से जो भी दो आपको याद हो वो आप इसमें लिख सकते हैं, क्योंकि आपका ये दो मार्क्स का क्वेश्चन है। बेटा आपका सेकंड क्वेश्चन है, दक्षिण एशिया क्षेत्र की प्रमुख विशेषता बताइए। यहाँ पर आपको प्रमुख विशेषताएं बतानी है, तो इस तरह से हम लिखेंगे प्रमुख विशेषताएं निम्नलिखित है। और आपका फर्स्ट हो जाएगा, यह विश्व का जनसंख्या बाहुल्य वाला क्षेत्र है। कौन सा? दक्षिण एशिया क्षेत्र। इस क्षेत्र के देश विकासशील देशों की श्रेणी में आते हैं, जिसमें से एक भारत भी है। और यहाँ की जो अर्थव्यवस्था है वो कृषि प्रधान है। चौथा, भारत इस क्षेत्र का प्रमुख देश है। बेटा क्वेश्चन नंबर, अच्छा एक और पॉइंट है यहाँ पर, इस क्षेत्र के देशों ने अपने क्षेत्र के विकास के लिए सार्क नामक संगठन की स्थापना भी की हुई है। दक्षिण एशियाई क्षेत्र में जो देश आते हैं उनकी यहाँ पर बात हो रही थी। क्वेश्चन नंबर तीन है बेटा, भारत में किन मुद्दों पर विभिन्न दल आपसी सहमति दर्शाते हैं, किन्हीं दो मुद्दों को लिखिए। तो आर्थिक नीति पर सहमति दर्शाते हैं और दूसरा देश के प्रशासन में मुद्दों में प्रांतीय दलों की भूमिका को भी स्वीकार करते हैं। आपका क्वेश्चन नंबर फोर है, गठबंधन सरकार से आप क्या समझते हैं? तो जब चुनाव के बाद, और ये तो समझना बहुत ज़रूरी है, देखो इन दिनों चुनाव चल रहे हैं हमारे पांच स्टेट्स में, तो जब चुनाव के बाद किसी दल को स्पष्ट बहुमत नहीं मिलता तो दो या दो से अधिक दल मिलकर एक सरकार बना लेते हैं और इस तरह से बनाई गई सरकार को गठबंधन सरकार कहते हैं। जैसा कि आपने पिछला पाँच साल पहले जब यूपी में चुनाव हुआ था तो वहाँ पे आपने देखा था मायावती जी ने और कौन थे वो, अखिलेश, उन दोनों ने मिलकर अपनी सरकार का गठबंधन कर लिया था बीजेपी के अगेंस्ट में। बेटा अभी है आपका क्वेश्चन नंबर फाइव, एकात्म मानववाद का दर्शन किन तीन सिद्धांतों पर आधारित है? तो एकात्म मानववाद का दर्शन तीन सिद्धांतों पर आधारित है। वो तीन सिद्धांत है, पहला समग्रता की प्रधानता, दूसरा धर्म की सर्वोच्चता, तीसरा समाज की स्वायत्तता। क्वेश्चन नंबर सिक्स है बेटा यहाँ पर, भारतीय राजनीति में आपातकाल के बाद सत्ता में आई जनता पार्टी की शासन व्यवस्था पर अपने विचार व्यक्त करें। तो बेटा क्योंकि इसके अंदर आपको अपने विचार देने हैं, यानी विद्यार्थी को अपने विचार देने हैं, तो ये क्वेश्चन आप खुद से करेंगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवन है बेटा, ब्रिक और ब्रिक्स में अंतर लिखिए। तो ब्रिक जो शब्द है वो ब्राजील, रूस, भारत और चीन को बताता है और 2009 में दक्षिण अफ्रीका जब इसमें शामिल हो गया तो यह ब्रिक्स हो गया, ठीक है। यानी कि ब्रिक के अंदर सिर्फ चार कंट्री हैं, कौन-कौन सी? ब्राजील, रूस, भारत और चीन।
जब इसके अंदर दक्षिण अफ्रीका भी आ गया तो ये ब्रिक्स हो गया, यानी कि पांच कंट्रियां हो गई। क्वेश्चन नंबर एट है दोस्तों, लोकतांत्रिक समाजवाद के कोई दो सिद्धांत लिखिए। तो दो सिद्धांत निम्नलिखित हैं। पहला, भोजन एवं शरण के रूप में आर्थिक उद्देश्य, और दूसरा, लोकतंत्र एवं स्वतंत्रता के रूप में गैर आर्थिक उद्देश्य। ठीक है बेटा। बेटा यहाँ पर आपका सेक्शन ए खत्म होता है, यानी कि दो नंबर वाले प्रश्न आपके खत्म होते हैं। और अब आपका सेक्शन बी है जो कि चार नंबर के प्रश्न के लिए है। आपका नवा प्रश्न चार नंबर के लिए है और पूछा गया है कि वैश्वीकरण ने वैश्विक संस्कृति को किस प्रकार प्रभावित किया है। तो नंबर एक, वैश्वीकरण से सांस्कृतिक समरूपता आई है। दूसरा, वैश्विक देश की संस्कृति की मौलिकता प्रभावित हुई है। तीसरा, संस्कृतियों में पश्चिमी संस्कृति के प्रभाव में भी वृद्धि हुई है। समझते हो ना ये चीजें। और चौथा, सांस्कृतिक विभिन्नीकरण यानी कि सांस्कृतिक विभिन्नता को भी बढ़ावा इस चीज से मिला है, मतलब बदलाव करना आसान हो गया है। क्वेश्चन नंबर टेन, देखो चार नंबर का अगर प्रश्न है तो कम से कम चार पॉइंट तो हमको लिखने होंगे। क्वेश्चन नंबर टेन है बेटा, भारत में एक दलीय व्यवस्था के स्वरूप और अन्य देशों से इसकी भिन्नता को स्पष्ट कीजिए। तो इसका आंसर में हम लिख सकते हैं, स्वतंत्रता के बाद भारत में लंबे समय तक एक दल का शासन रहा। इसके लिए भारत का ऐतिहासिक परिप्रेक्ष्य, चुनाव प्रणाली, दल की विचारधारा व उसका व्यापक सामाजिक आधार उत्तरदायी था। अन्य देशों से इसकी भिन्नता हम कैसे कर सकते हैं? चीन, क्यूबा, सीरिया में संविधान के द्वारा ही एक दल को अनुमति दी गई है। ठीक है, म्यांमार, बेलारूस व इरिट्रिया में कानून व सैन्य उपायों के तहत यह प्रभुत्व कायम हो रखा है और मेक्सिको में पीआरआई पार्टी ही शासन कर रही है। इन सब के विपरीत भारत में परिस्थितियों के फलस्वरूप एक दलीय व्यवस्था का ही शासन रहा है। बेटा क्वेश्चन नंबर ग्यारह, विश्व में दिए गए मानचित्र में ए, बी, सी और डी से चार देश दर्शाए गए हैं। दी गई जानकारी के आधार पर इन देशों को आपको पहचानना है और अपनी उत्तर पुस्तिका में निम्न तालिका के रूप में लिखना है। ब्राजील के लिए ए, रूस के लिए बी, चीन के लिए सी और थाईलैंड के लिए डी। ऐसा आपको कहाँ पे लिख देना है, जो आपका मैप यहाँ पर आपको दिया गया है। ये जो आपकी क्वेश्चन वाली सीरीज है यहाँ पर आप देखेंगे, ठीक है, यहाँ पर ये सॉल्यूशन है A B C D. A पर जो कंट्री आएगी, बी पर, सी पर और डी पर जो कंट्री आएगी वो आपको कंट्री के साथ यहाँ पे मेंशन कर देना है, ठीक है।
इसके बाद बेटा आपका जो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है वो है वैश्वीकरण ने विश्व को आधुनिक रूप से किस प्रकार प्रभावित किया, किन्हीं तीन प्रभावों का वर्णन कीजिए। इन्होंने आपसे तीन प्रभाव पूछे हैं और क्योंकि ये आपका खंड सी का प्रश्न है तो ये आपका प्रत्येक पॉइंट दो नंबर का होगा। तो इस तरह से आपको एक प्रभाव बताने पर दो नंबर मिलेंगे और अगर आप तीन बताते हो तो पूरे छः नंबर आपको मिलेंगे। तो ये है कि आर्थिक रूप से कैसे प्रभावित किया वैश्वीकरण ने पूरे के पूरे विश्व को। तो सबसे पहला तो हो जाएगा वैश्वीकरण के कारण आर्थिक प्रभाव में बहुत ज़्यादा वृद्धि हुई। एफडीआई के कारण एक देश का बुनियादी ढांचा बेहतर हो जाता है और उस कंट्री का विकास भी होता है। यह प्रत्यक्ष विदेशी निवेश तथा तकनीकी नवाचार को भी बढ़ाने में एक तरह से मदद करता है। सेकंड, वैश्वीकरण के कारण विश्व के अधिकांश देशों की एक दूसरे पर निर्भरता हो जाती है। पूंजी और संसाधन की उपलब्धता अधिकांश देशों को सुलभ हो जाती है। ठीक है, ये है इसका सेकंड फायदा। थर्ड है, वैश्वीकरण के कारण विश्व में अमीर व गरीब के बीच के जो अंतर होता है इसमें वृद्धि होती है। तो ये इसके तीन पॉइंट हैं जिनको आपको ऐसे एक्सप्लेन करना है अच्छे से और इसके बारे में लिखना है, क्योंकि आपको इसका आंसर 170 वर्ड लिमिट्स में देना है और ये वर्ड थोड़े से कम है तो इसको आप थोड़ा सा और अच्छे से एक्सप्लेन कर लेंगे। आपका इस क्वेश्चन में चॉइस दी गई है और चॉइस में आपसे क्वेश्चन पूछा गया है कि वैश्वीकरण के युग में भारत किस प्रकार 5 ट्रिलियन अमेरिकी डॉलर की अर्थव्यवस्था के लक्ष्य को प्राप्त कर सकता है, अपने विचार व्यक्त कीजिए। तो बेटा क्योंकि इसमें आपके विचार पूछे गए हैं तो आप अपने अकॉर्डिंग इसका आंसर यहाँ पर दे देंगे। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है बेटा, एनडीए फोर से आप क्या समझते हैं, इसके द्वारा अपनाए गए किन्हीं दो महत्वपूर्ण एजेंडों के बारे में लिखिए। तो इसका आंसर हम लिख सकते हैं कि एनडीए को राष्ट्रीय लोकतांत्रिक गठबंधन के नाम से जाना जाता है। भारतीय जनता पार्टी व अन्य पार्टियों द्वारा बने गठबंधन ने 2019 में लोकसभा चुनाव को भारी मतों से जीता और इसी राजनीतिक दल को एनडीए फोर का नाम भी दिया गया। इस पार्टी के विकास के लिए महत्वपूर्ण एजेंडे रहे, जैसे कि 2014 के पश्चात भारतीय राजनीति में एक बड़ा परिवर्तन जाति व पंथ आधारित राजनीति का विकास व सुशासन उन्मुख राजनीति की ओर स्थानांतरित हो रखा है। सबका साथ सबका विकास के अपने पूर्व लक्ष्य, इच्छित लक्ष्य के साथ सरकार ने विकास तथा सुशासन को जनता के लिए सुलभ बनाने के उद्देश्य से विभिन्न सामाजिक, आर्थिक और कल्याणकारी योजनाएं प्रारंभ की है, यथा प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना, स्वच्छ भारत अभियान, जन धन योजना, दीनदयाल उपाध्याय ग्राम ज्योति योजना, किसान फसल बीमा योजना, बेटी पढ़ाओ देश बढ़ाओ और आयुष्मान भारत जैसी योजना इसका हिस्सा है। इसके अतिरिक्त इन सभी योजनाओं का उद्देश्य ग्रामीण परिवारों, विशेषकर महिलाओं को केंद्र सरकार की योजनाओं का वास्तविक लाभार्थी बनाकर सामान्य जन के द्वार तक पहुंचाना रहा है। पॉइंट नंबर फोर में हम लिख सकते हैं, विभिन्न राज्यों के मतदाता जातियों, वर्गों, समुदाय, लिंग तथा क्षेत्रों से ऊपर उठकर विकास और सुशासन के विषयों को केंद्रीय मंच पर लाने में भी सफल हुए हैं। बेटा आप इनमें से कोई भी दो पॉइंट्स को अच्छे से यहाँ पर एक्सप्लेन कर देंगे। यहाँ पर चार बता दिए गए हैं, लेकिन क्वेश्चन में सिर्फ दो पूछे गए हैं। बेटा इसके साथ आपका ना ऐसे चॉइस दे गई दी गई है और चॉइस में जो प्रश्न आपसे पूछा है वो है मंडल कमीशन की अध्यक्षता किसने की थी, इसकी स्थापना क्यों की गई थी, इसकी मुख्य सिफारिशों को लिखिए। तो बेटा मंडल कमीशन की अध्यक्षता बिंदेश्वरी प्रसाद मंडल के द्वारा की गई थी। वह एक समाजवादी नेता थे। वह 1967 से 1977 के संसद सदस्य भी चुने गए थे। सामाजिक रूप से या शैक्षिक रूप से पिछड़े वर्ग की पहचान कराने के लिए 1978 में अन्य पिछड़ा आयोग की स्थापना की गई थी। इसने 1980 में अपनी रिपोर्ट दी थी, लेकिन अगस्त 1990 में वीपी सिंह सरकार ने इस रिपोर्ट को लागू करने की घोषणा की, यानी कि 10 सालों के बाद। और इस आयोग की सिफारिशें क्या थी? पहला, अन्य पिछड़े वर्गों की पहचान शैक्षिक और सामाजिक आधार पर की जाए। अन्य पिछड़े वर्गों के लिए शैक्षिक संस्थानों और सरकारी सेवाओं में आयोग ने 27% आरक्षण की भी सिफा-, सिफारिश की। थर्ड है बेटा, वित्तीय सहायता के लिए सरकार द्वारा अलग से वित्तीय संगठनों की स्थापना का सुझाव दिया गया। सरकारी नौकरियों, तकनीकों, व्यावसायिक संस्थानों में इनके पर्याप्त प्रतिनिधित्व की सिफारिश भी की गई।
बेटा ये था आपका modeltestpaper PolScience का सॉल्यूशन के साथ। आशा करती हूँ बेटा आपको अच्छे से इसका पैटर्न समझ आया होगा, क्वेश्चंस के आंसर समझ आए होंगे। तो मेरी वीडियो को लाइक करना बेटा नहीं भूलना है, दोस्तों के साथ शेयर भी करना है और चैनल को भी subscribe करना है।